नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर एक एरर देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ आ रहा है कि We Have Terminated Your Connection Because of a Data Error with your client, please check your connection and try again. ठीक है, तो दोस्तों आपको कुछ ऐसा बताया जाते हैं इस प्रॉब्लम के अंदर पे। तो दोस्तों मैं आपको सिर्फ इसका जो रीज़न है वो इस वीडियो के आप आ, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि ये जो प्रॉब्लम है आपको किस वजह से आते हैं, ठीक है, और इसको फिक्स करने का यहाँ पर क्या-क्या तरीका है। तो दोस्तों यदि आपको भी जानना है पूरा इसका रीज़न, पूरा इसका सॉल्यूशन और जो कुछ भी इसके रिलेटेड है, तो दोस्तों वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों ये जो है आपको कभी भी आ सकते हैं, कभी भी आप गेम खेलते हैं तो उस वक्त आपको ये प्रॉब्लम शो कर सकते हैं आपकी स्क्रीन पर अचानक से। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों आपको बताया जाएगा कि आ, आपका जो कनेक्शन है वो यहाँ पर टर्मिनेटेड हो चुका है। ठीक है, यानी कि दोस्तों आपका जो कनेक्शन है वो यहाँ पर नहीं रहा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि एक बार कनेक्शन को चेक कीजिए, दोबारा से यहाँ पर ट्राई कीजिए। ठीक है, तो अभी दोस्तों यहाँ पर ये प्रॉब्लम जो है क्यों आते हैं मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया, किया हुआ है तो दोस्तों सबसे पहले तो जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही साथ दोस्तों bell icon को क्लिक कीजिएगा ताकि आपको हमारे तरफ से जो है latest update time to time मिलते रहे। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए दोस्तों हमने डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है। ठीक है, तो अभी दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आपको जब भी आते हैं तो दोस्तों आपका जो यहाँ पर एक, आ, आपका जो अकाउंट है, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों वो टेम्पोररी कभी-कभी ब्लॉक कर दिया जाते हैं। ठीक है, क्योंकि दोस्तों आप जो है जब भी गेम खेलते वक्त आपका इंटरनेट कनेक्शन अनस्टेबल रहते हैं या तो फिर आपका जो यहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन है वो डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। ठीक है, और कोई भी एबनॉर्मल बिहेवियर गेम खेलते वक्त यदि आप जो है दोस्तों PUBG के यहाँ पर जो टीम है उसके, अ, नज़र पर आ जाते हैं, कोई भी एबनॉर्मल गेम आप प्ले करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह का कुछ पॉपअप शो किया जाते हैं और उसके बाद आपका जो अकाउंट है उसको थोड़ी देर के लिए ब्लॉक कर दिया जाते हैं। या तो फिर यदि आपके नेटवर्क कनेक्शन के ही प्रॉब्लम है तो दोस्तों यहाँ पर आपको उसके लिए भी थोड़ी देर ब्लॉक कर दिया जाते हैं ताकि आप जो है यहाँ पर एक स्मूथ गेम प्ले कर सके थोड़ी देर बाद। और दोस्तों यहाँ पर यदि आपका नेटवर्क कनेक्शन अच्छा नहीं है तो वो लोग दोस्तों जानते हैं कि आपका नेटवर्क अभी अच्छा नहीं है, तो उसके वजह से आपको थोड़ी देर के लिए यहाँ पर बैन कर दिया जाते हैं ये खेलने के लिए। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों ये सिर्फ एक टेम्पोरेरी है जो कि दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना होता है।
और दोस्तों आपको दोबारा से जाके गेम को यहाँ पर खेलने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना होता है, आपको दोस्तों नेटवर्क कनेक्शन को फिक्स कर लीजिए, ठीक है। नेटवर्क कनेक्शन यदि आपका अच्छा रहेगा तो दोस्तों कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। नेटवर्क को आप स्विच वगैरह कीजिए, थ्री जी फोर जी, ठीक है, तो उन सब में स्विच करके भी देखिए। और दोस्तों यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग को भी रीसेट ज़रूर कर लें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग को कैसे रीसेट करना है, नेटवर्क कनेक्शन को कैसे फिक्स करना है। तो मैंने दोस्तों यहाँ पर आपको जितना हो सका समझा दिया है कि ये जो पबजी का एरर है वो किस वजह से आते हैं और आपको दोस्तों यहाँ पर आ, ये पॉपअप शो होने के बाद क्या कर दिया जाते हैं, ठीक है, यानी कि आपको बैन कर दिया जाता है टेम्पोररी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चलिए मैं आपको इससे जो है फिक्स करने का सॉल्यूशन भी बता देता हूँ। तो ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों फिक्स ऑटोमेटिक हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको ज़्यादा दिक्कत करने का ज़रूरत नहीं है। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सिंपली आप जाइए अपने सेटिंग पर, ठीक है। तो इसको मैं कट कर देता हूँ, सेटिंग पर जाइए। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको जो है वायरलेस नेटवर्क पर जाके मोबाइल नेटवर्क सेलेक्ट करना है और यहाँ से नेटवर्क को स्विच कर सकते हैं, ठीक है, प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर। तो नेटवर्क को आप टू जी पर और डालिए, उसके बाद फोर जी में लगा दीजिए। उसके बाद नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट कर लीजिए, सिस्टम पर जाइए, उसके बाद आपको रीसेट पर जाना है, यहाँ नेटवर्क सेटिंग रीसेट है और यहाँ नीचे क्लिक करके नेट, नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर दे। यदि आपको ये दिक्कत हो रहा है कि ये सेटिंग नहीं मिल पा रहा है, सर्च में क्लिक कीजिए और यहाँ पर टाइप कर दीजिए नेटवर्क सेटिंग रीसेट, आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो बस आपको ये प्रोसेस फॉलो अप करना है और दोस्तों प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको गारंटी से बता नहीं सकता हूँ कि आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पर किस वजह से आया है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको गूगल पर जाना है, पबजी सपोर्ट पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और या तो फिर दोस्तों आप गूगल सप-, गूगल पर जाके पबजी सपोर्ट करके ऐसा सर्च कीजिए और दोस्तों आपको वहीं पर भी पबजी सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। और दोस्तों आप वहाँ पर जो है क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मुझे इस तरह का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो दोस्तों वो आपको सॉल्यूशन ज़रूर बताएगा। तो दोस्तों आप ये सब भी कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये जो वीडियो है, इस वीडियो पर आपको सिर्फ इसका रीज़न जानने को मिलेगा। तो सॉल्यूशन दोस्तों यहाँ पर अभी तक इसका कहीं भी कॉन्फर्म नहीं है, ठीक है। यहाँ पर कभी भी कॉन्फर्म नहीं है क्योंकि दोस्तों आपको जो है ये ब्लॉक टेम्पोररी दिया जाते हैं, साथ ही साथ एबनॉर्मल बिहेवियर, साथ ही साथ आपका कनेक्शन प्रॉब्लम, ठीक है। आपका यदि काफ़ी ज़्यादा कनेक्शन का प्रॉब्लम है खेलते वक्त तो दोस्तों आपको नहीं खेलना है, थोड़ा देर, थोड़ा देर वेट कीजिए, नेटवर्क को रिफ्रेश होने दीजिए, उसके बाद आप प्ले कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी दोस्तों आप बात ध्यान पे रखोगे तो दोस्तों आपको कभी प्रॉब्लम और कभी दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो पर बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है ये जो इन्फॉर्मेशन है इसके रिगार्डिंग पर आपको ज़रूर पसंद आया होगा।
और दोस्तों यदि आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, कोई भी क्वेश्चन है और आपको कुछ पूछना है तो दोस्तों आप हमें comment डाउन करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.